तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को एक फ़ोटो दिखा दे रहा हूँ, नॉर्मल सा फ़ोटो है ये वाला, ठीक है, पासपोर्ट फ़ोटो नहीं है, इसी को मैं passport size photo बना के दिखाऊंगा Mobile Phone से। तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, बैक आ जाना है, ठीक है। तो बैक आ जाएंगे, डाटा ऑन कर लीजिएगा। ऑन कर लेने के बाद आप लोगों को गूगल में आ जाना है। गूगल में आ जाने के बाद ऊपर में आप लोगों को सर्च बार में लिखना है रिमूव बीजी। इस तरह से आप लोग लिखिएगा जैसे मैं लिख रहा हूँ, रिमूव बीजी लिखिएगा और उसके बाद इंटर कर दीजिएगा। तो अगला पेज खुल के आ जाएगा इस तरह से। उसके बाद पहला वाला वेबसाइट मिलेगा आप लोगों को।
तो
आप लोगों को पहला वाला वेबसाइट में क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा अगला पेज खुल के आ जाएगा इस तरह से। उसके बाद आप लोगों को अपलोड इमेज का ऑप्शन दिखा रहा है नीचे में, उसमें आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा आप लोगों का गैलरी खुल जाएगा। जिस फोटो को आप लोग एडिट करना चाहते हैं पासपोर्ट साइज, उसको आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं सेलेक्ट कर लेने के बाद इस तरह से अपलोडिंग लेगा और यहाँ पर आप लोगों का इस तरह से आ जाएगा। बैकग्राउंड इरेज होके आ गया है, देख सकते हैं। इसका अभी बैकग्राउंड कलर करने के लिए एडिट वाला ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा यहाँ पर देखिए बहुत सारा फिल्टर आ जा रहा है, ठीक है। तो नीचे वाला लाइन में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आप लोगों का बैकग्राउंड लगाने के लिए ऑप्शन आ रहा है। तो आप लोग क्लिक कर करके देख लीजिएगा जो कलर आप लोग बैकग्राउंड में रखना चाहते हैं passport size photo का। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा कलर मिलेगा मनपसंद का, जो आप लोगों को रखना है उसको आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा और ओके कर दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं इसको रखना चाहता हूँ। इसको अभी क्या करना है, ऊपर में देख सकते हैं सेव वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप लोगों को सेव वाला ऑप्शन में क्लिक करके यहाँ पर डाउनलोड इमेज नीचे दिखा रहा, इसमें आप लोगों को क्लिक करके आप लोगों को सेव कर लेना पड़ेगा। तो आप लोगों का गैलरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को आ जाना है, यहाँ पर देख सकते हैं Pixellab App एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो आप लोगों को Pixellab App एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद इस तरह से आ जाता है, बीच वाला टेक्स्ट को ऊपर में डिलीट का ऑप्शन है, इसमें क्लिक करके हट जाना है। उसके बाद अभी आप लोगों को थ्री डॉट में आ जाना है। ऊपर में देख सकते हैं थ्री डॉट मिलेगा, यहाँ पर आप लोगों को थ्री डॉट में आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर थ्री डॉट में जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा इमेज साइज का ऑप्शन दिखा रहा है। यहाँ पर आप लोगों को इमेज साइज कर लेना है, कौन सा साइज में आप लोग पेपर साइज में फ़ोटो निकालना चाहते हैं। यहाँ पर मैं passport size photo four six size paper में निकालना चाहता हूँ, तो यहाँ पर four six size paper select कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना है और यहाँ पर कलर में आ जाना है, इसको ब्लैक एंड व्हाइट कर लेना है, ठीक है, व्हाइट पेपर कर लेना है, ठीक है, व्हाइट पेपर करके ओके कर दीजिएगा।
उसके
बाद आप लोगों को देखिए प्लस वाला ऑप्शन में क्लिक करना है, ऊपर में आप फ्रॉम गैलरी में क्लिक करना है तो आपका गैलरी खुल के आ जाएगा। जिस फोटो का बैकग्राउंड आप लोग बैकग्राउंड चेंज किए थे उसको आप लोगों को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे वाला फ्रेम में देखिएगा, देख सकते हैं थ्री पॉइंट फोर, इसमें आप लोगों को क्लिक करना है। ये पासपोर्ट साइज है तो आप लोगों को इस तरह से कर लेना है, तो ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। उसके बाद नहीं होता है तो इस तरह से आप लोग थोड़ा सा क्रॉपिंग कर लीजिएगा, जितना में आप लोग रखना चाहते हैं इस तरह से आप लोग क्रॉपिंग कर लीजिएगा, तो क्रॉपिंग हो जाएगा। उसके बाद ओके कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं passport size photo बन के रेडी हो गया, कितना अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इसको अभी स्ट्रोक मारना है, यहाँ पर स्ट्रोक वाला खोजना है, यहाँ पर स्ट्रोक कर दीजिएगा, यानी बॉर्डर साइड साइड में कोई भी कलर आप लोग लगा दीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर व्हाइट वाला रखता हूँ, यहाँ पर मैं ब्लैक वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ।
तो गाइस
सेलेक्ट करने के बाद देखिए अभी passport size photo बन के रेडी हो गया है।
इसको अभी कितना कॉपी निकालना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पर ग्राफिंग वाला ऑप्शन में क्लिक करना है। तो देखिए डब्बा डब्बा बन गया है, यानी इसी के अंदर आप लोगों को सेट करना है कितना कॉपी आप लोगों को निकालना है। तो एक को सबसे पहले इस तरह से आप लोग सेट कर लीजिएगा डब्बा के अंदर, एक को सेट कर लीजिएगा। नीचे में देख सकते हैं कॉपी वाला ऑप्शन है, इसमें जैसे आप लोग क्लिक कर लीजिएगा ना तो कॉपी हो जाएगा। देख सकते हैं कॉपी हो गया है। उसके बाद इस तरह से खींच के लेके आ जाएंगे। इसी में एक लाइन में चार आटेगा, ठीक है। तो आप लोगों को एक लाइन में चार सबसे पहले भर देना है। इसी तरह से आप लोगों को इतना सारा डब्बा दिया हुआ है उसमें आप लोगों को भरना है। तो जितना कॉपी आप लोग निकालना चाहते हैं उसी तरह से आप लोगों को कॉपी कर करके इस तरह से आप लोगों को भरते जाना है। तो मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी कर लेता हूँ जितना कॉपी आप लोगों को निकालना है, ठीक है। तो मैं पूरा पेज में निकालना चाहता हूँ फोर सिक्स साइज में, तो पूरा पेज में भर दूंगा मैं इस तरह से। तो गाइज इस तरह से आप लोगों को पूरा पेज में भर देना है। भर देने के बाद इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को देखिए ऊपर में सेव वाला ऑप्शन दिखा रहा है, इसमें आप लोगों को क्लिक करना होगा। एस सेव में क्लिक करना होगा। यहाँ पर कस्टम है, इसमें क्लिक करके अल्ट्रा मोड में आ जाना है। उसके बाद सेव टू गैलरी कर देना है। जैसे गैलरी कर दीजिएगा तो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा। इसको अभी आप लोग स्टूडियो ले जाइए और वहाँ पर निकलवाइए प्रिंट आउट, आपका काम हो जाएगा कम खर्चा में। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।